नमस्कार, आप देख रहे हैं GOV News. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दिन भर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक GOV News को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर GOV News को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए।
कर्नाटक में 14 दिनों के लिए लगेगी Lockdown जैसी पाबंदियां। जी हां, कर्नाटक में कोरोना महामारी को नियंत्रित करने के लिए कर्नाटक के मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा ने सख्त फैसला लिया है। इसके तहत राज्य भर में मंगलवार रात 9 बजे से 14 दिनों के लिए राज्य में कोविड कर्फ्यू लगाया जाएगा। सीएम ने कोविड कर्फ्यू का ऐलान करते हुए कहा कि कर्फ्यू के दौरान सुबह 6 बजे से 10 बजे तक आवश्यक सेवाओं की अनुमति रहेगी, जबकि 10 बजे के बाद दुकानें बंद हो जाएंगी। सिर्फ निर्माण, विनिर्माण और कृषि क्षेत्रों को अनुमति है। सार्वजनिक परिवहन भी बंद रखे जाएंगे। कोविड कर्फ्यू के दौरान राज्य में सभी स्कूल, कॉलेज, विश्वविद्यालय, कोचिंग क्लास बंद रहेंगे, जबकि किसी को भी बिना जरूरत के घर से बाहर निकलने की मनाही होगी। अब कोविड रिपोर्ट के लिए नहीं करना पड़ेगा लंबा इंतजार। आईसीएमआर ने ड्राई स्वैब आरटीपीसीआर को दी हरी झंडी। जी हां, वैज्ञानिक तथा औद्योगिक अनुसंधान परिषद यानी सीएसआईआर की लैब कोशिकीय तथा आणविक जीव विज्ञान केंद्र ने ड्राई स्वैब वाले आरटीपीसीआर जांच को ठीक तरीके से करने के लिए स्वास्थ्य कर्मियों को आवश्यक तकनीकी परीक्षण देने की पेशकश की है। इस बाबत केंद्र के निदेशक राकेश मिश्रा ने जानकारी देते हुए कहा कि कोरोना संक्रमण के बढ़ते हुए मामलों के मद्देनज़र कोरोना नमूनों की जाँच के लिए ड्राई स्वैब जाँच अत्यंत उपयोगी है। आपको बता दें कि जानकारी के अनुसार सीएसआईआर की सीसीएमबी लैब ने ड्राई स्वैब आरटीपीसीआर प्रणाली विकसित की है। आरटीपीसीआर टेस्टिंग की यह तकनीक नॉर्मल आरटीपीसीआर से करीब 30 से 40 प्रतिशत तक सस्ती है। इसके साथ ही ड्राई स्वैब आरटीपीसीआर जांच के दौरान रिजल्ट भी काफ़ी तेज़ी से आते हैं। मद्रास हाईकोर्ट ने कोविड 19 की दूसरी लहर के लिए चुनाव आयोग को बताया जिम्मेदार, कहा सबसे गैर जिम्मेदार संस्था। जी हां, मद्रास उच्च न्यायालय ने सोमवार को चुनाव आयोग को फटकार लगाई और कहा कि यह देश की सबसे गैर जिम्मेदार संस्था है, जिसने राजनीतिक दलों को कोविड 19 प्रोटोकॉल का उल्लंघन करने से रोकने के लिए कुछ भी नहीं किया। मुख्य न्यायाधीश संजीव बनर्जी और न्यायमूर्ति सेंथिल कुमार राममूर्ति की पहली पीठ ने राज्य के परिवहन मंत्री एम आर विजय भास्कर द्वारा दायर एक याचिका पर सुनवाई करते हुए कहा कि आज हम जिस स्थिति में हैं उसके लिए ईसी यानी कि इलेक्शन कमीशन एकमात्र जिम्मेदार संस्था है। आपने अपने अधिकार क्षेत्र का एक भी काम नहीं किया। हम यह भी कहते रहे कि कोविड प्रोटोकॉल का पालन करें, पालन करें, लेकिन आपने नेताओं को राजनीतिक रैलियों को रोकने के लिए कुछ भी नहीं किया।
अरविंद केजरीवाल ने कहा, दिल्ली में 18 वर्ष से अधिक उम्र के लोगों को कोविड 19 का टीका निःशुल्क मिलेगा। जी हां, मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कहा कि दिल्ली सरकार शहर में 18 साल से ऊपर के व्यक्तियों को निःशुल्क कोविड 19 टीका उपलब्ध करवाएगी और 1.34 करोड़ खुराकों की खरीद को मंजूरी दे दी गई है। उन्होंने ऑनलाइन संवाददाता सम्मेलन में कहा कि सरकार टीकों की खरीद और लोगों को टीका लगाने की गति तेज करने के लिए प्रयास करेगी। केजरीवाल ने कहा कि कोविड 19 टीकों की कीमत एक ही होनी चाहिए और उन्होंने केंद्र से कीमतें कम करने की अपील की। उन्होंने टीका उत्पादकों से कीमत कम करने की अपील करते हुए कहा कि यह मानवता की मदद करने का समय है, लाभ कमाने का नहीं। वेदांता के स्टारलाइट प्लांट को चार महीने के लिए ऑक्सीजन के उत्पादन की अनुमति मिली। जी हां, देश में कोरोना के बढ़ते हुए मामलों ने कोहराम मचा रखा है। हर राज्यों में सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन की परेशानी हो रही है। ऐसे में तमिलनाडु सरकार ने तूतीकोरिन में वेदांता के स्टारलाइट प्लांट को चार महीनों के लिए केवल ऑक्सीजन के उत्पादन के लिए खोलने की अनुमति दे दी है।